मैं हूं Firoj Hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. महाराष्ट्र के नांदेड़ में सिखों के झुंड ने पुलिसकर्मियों पर जमकर हमला किया। इस हमले में चार पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। दरअसल हम आपको बता दें, कल होली का फेस्टिवल था और सिखों को कोरोना वायरस के कारण जुलूस निकालने की अनुमति नहीं दी थी। इसी बात से नाराज तलवारों से लैस सिखों की भीड़ पुलिसकर्मियों पर टूट पड़ी और इतना ही नहीं, झुंड ने एस पी और डी एस पी की गाड़ियों पर भी हमला किया। इस वायरल वीडियो में दिख रहा है कि तलवारें लिए लोगों की भीड़, सिखों की भीड़ गुरुद्वारे से बाहर निकली और पुलिस की ओर से लगाए गए बैरिकेड तोड़ दिए और यही भीड़ बताई जा रही है तैनात पुलिसकर्मियों पर टूट पड़ी। इस हिंसा में कई वाहन भी क्षतिग्रस्त हो गए हैं। नांदेड़ रेंज के पुलिस उप महानिरीक्षक डी आई जी निसार तंबोले ने इस घटना के बाद बताया कि नांदेड़ के हुजूर साहेब गुरुद्वारा सिखों की ओर से hola mohalla का जुलूस निकाला जाता है। महाराष्ट्र में कोरोना महामारी के चलते इस जुलूस को निकालने की इजाजत नहीं दी थी। इसकी सूचना गुरुद्वारा कमेटी को दी गई थी। उन्होंने हमें आश्वस्त किया था कि वे हमारे निर्देशों का पालन करेंगे और कार्यक्रम गुरुद्वारे के परिसर के अंदर करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं किया। निसार तंबोली ने कहा कि घायल हुए चार पुलिसकर्मियों में से एक कांस्टेबल की हालात गंभीर है। छह पुलिस के वाहन क्षतिग्रस्त कर दिए हैं। और इस हिंसा के बाद दो सौ से ज्यादा लोगों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ सात, तीन सौ चौबीस, एक सौ अट्ठासी व अन्य धाराओं के साथ अलग अलग मामले दर्ज किए गए हैं। साठ लोगों के नाम शामिल हैं और नामजद लोगों में से सोलह को गिरफ्तार कर लिया गया है। आप देखिए पूरी हमारी इस खबर में किस तरह से सिखों की झुंड जो है पुलिस पर हमला कर रही है और किस तरह से बैरिकेड जो पुलिस ने लगाई थी उसे तोड़कर आगे बढ़ गई आगे बढ़ गई और पुलिस पर जो है किस तरह से लाठी डंडों से जो है तलवारों से लैस सिखों ने किस तरह से हमला किया।